नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल टेक्निकल Solution में। तो दोस्तों, अगर आपका कोई छोटा बिजनेस है, यहाँ पे ज़रूरत होती है कि हम अपने कस्टमर्स को अपना gst invoice या अपना जो बिल है वो अच्छी तरह से दे और ये अच्छी तरह से प्रोफेशनल लगे। और दोस्तों, हम ये भी कोशिश करते हैं कि हम जो भी यहाँ पे ट्रांजेक्शन्स करते हैं या जो भी हम व्यवहार करते हैं उसका पूरा हिसाब हमारे पास यहाँ पे रहे। तो दोस्तों, इसके लिए मैं आज की वीडियो में आपको एक ऐसी ऐप के बारे में बताने वाला हूँ जिस ऐप के इस्तेमाल करने से आप डिजिटली एक अच्छी तरह से एक gst invoice यानी कि एक अच्छा बिल आप अपने कस्टमर्स के लिए यहाँ पे बना सकते हो, जो दिखने में बहुत ही प्रोफेशनल लगेगा और बहुत ही अच्छा लगेगा और इसका रिकॉर्ड भी आपके पास यहाँ पे हमेशा रहने वाला है। तो दोस्तों चलिए, आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना मैं सीधा अपने वीडियो को शुरुआत करता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे प्ले स्टोर पे जाना होगा। तो मैं सीधा यहाँ पे प्ले स्टोर पे जाता हूँ। तो दोस्तों प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करके लेना है व्यापार। तो मैं यहाँ पे व्यापार टाइप करके लेता हूँ और नीचे यहाँ पे आ गया व्यापार ऐप। तो मैं यहाँ पे व्यापार ऐप को ओपन करके लेता हूँ। तो इसके बाद मेरे सामने इस तरह का एक होम पेज आएगा, वहाँ पे मुझे ये ऐप दिखा रहा है। इसके आगे आपको लिखा हुआ मिलेगा invoice, billing, gst, accounting, मतलब यहाँ पे आप सब कर सकते हो, बिल भी बना सकते हो डिजिटली और इसका अकाउंट भी आप अपने पास सेव करके रख सकते हो। ये बहुत ही अच्छा ऐप है दोस्तों। इसका रेटिंग भी देखिए आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा 4.6 स्टार का रेटिंग है इसका। यहाँ पे 5 मिलियन से भी ज़्यादा इसके डाउनलोड्स है। तो दोस्तों आप इसको अपने मोबाइल में यहाँ पे डाउनलोड करके लीजिए और इसे इंस्टॉल करके लीजिए। तो मैं इस ऐप को अभी यहाँ पे ओपन करके लेता हूँ। तो दोस्तों इसे ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस यहाँ पे आने वाला है। और दोस्तों आपने अगर नया-नया इस ऐप को अभी इंस्टॉल किया है तो ये आपको आपका मोबाइल नंबर पूछेगा। तो दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। तो दोस्तों उसके बाद आपको एक ओटीपी आएगा और इसका वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का ये पेज यहाँ पे आने वाला है। आपको यहाँ पे सबसे पहली चीज़ क्या करनी है, आपको नीचे यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, परचेस और एड सेल। तो दोस्तों अगर आप कोई सामान खरीद रहे हो तो आपको यहाँ पे परचेस पे क्लिक करना होगा और आप अगर कोई सामान बेच रहे हो तो आपको यहाँ पे एड सेल पे करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि हम जब भी सामान बेचते हो तो हमें यहाँ पे कस्टमर को बिल देना पड़ता है या gst invoice यहाँ पे देना पड़ता है। तो दोस्तों इसके लिए हम यहाँ पे जब भी सेल करते तो हमें यहाँ पे ये बिल बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे एड सेल पे क्लिक करके लेता हूँ। तो, तो दोस्तों इसे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे invoice नंबर 2 दिख रहा है, मतलब ये मेरा बिल नंबर 2 है, क्योंकि एक जो पहले नंबर का बिल है वो मैंने पहले तैयार किया था, तो उसके बाद मेरा ये बिल नंबर 2 है। मतलब आपका कौन सा बिल कितने नंबर का है ये सब आपका रिकॉर्ड यहाँ पे रहने वाला है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आपका जो डेट है, जब भी आपने ये बिल बनाया उसका डेट यहाँ पे लिखा हुआ मिल रहा है, जैसे कि आज की तारीख है वो यहाँ पे दिखाई दे रही है। उसके बाद दोस्तों कस्टमर, तो यहाँ पे दोस्तों हम जिस भी कस्टमर को अपना माल सेल कर रहे हैं उस कस्टमर का नाम यहाँ पे आने वाला है। जैसे कि मैं अभी एक एग्जांपल के लिए एक नाम यहाँ पे डाल लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे सुरेश एक नाम यहाँ पे डाल के लेता हूँ और उसका जो सरनेम है वो मैं एक शर्मा ऐसा रख देता हूँ।
या उसके बाद मुझे यहाँ पे क्या करना होगा, फ़ोन नंबर पे उसका फ़ोन नंबर यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऐड आइटम्स पे आपको क्लिक करके लेना है, तो मैं यहाँ पे ऐड आइटम्स पे क्लिक करके लेता हूँ। तो दोस्तों ऐड आइटम्स में आप जो भी चीज़ अपने कस्टमर को बेच रहे हैं तो उसको आपको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए अभी आपको बताता हूँ कि आप चेयर्स और टेबल्स ये बेचने का आपका बिजनेस है, तो आपको यहाँ पे पहले चेयर्स का करके लेना है। तो मैं यहाँ पे आइटम की नेम की जगह पे यहाँ पे चेयर्स डाल देता हूँ। उसके बाद ये हमारी क्वांटिटी पूछ रहा है, मतलब हम कितने चेयर्स का बिल यहाँ पे बना रहे हैं, तो मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ ट्वेंटी फाइव। तो दोस्तों यहाँ पे क्वांटिटी में हमने ट्वेंटी फाइव डाल लिया, लेकिन ये ट्वेंटी फाइव मतलब क्या है, तो इसके लिए हमें यहाँ पे यूनिट पे क्लिक करना होगा। तो यूनिट में हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें यहाँ पे जो पीसेस का ऑप्शन है वो यहाँ पे डालने होंगे। जैसे कि आप समझ सकते हो चेयर्स मतलब एक सब्जेक्ट है, या मतलब दोस्तों ये एक चीज़ है, तो चीज़ हम पीस में यहाँ पे काउंट करते हैं। उसके बाद दोस्तों जो भी इसका रेट है वो आप यहाँ पे डाल लीजिए। तो यहाँ पे प्राइस पर यूनिट है, मतलब आप एक पीस का कितना प्राइस रख रहे हो वो यहाँ पे समझ लीजिए। मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे ढाई सौ डाल के लेता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों जो भी आपका टैक्स इंक्लूडेड या एक्सक्लूडेड है वो आपको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा अगर आप यहाँ पे डालना चाहते हो तो। तो नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसका जो पूरा सब टोटल है वो छः हज़ार दो सौ पचास रुपये यहाँ पे हो गए। तो इसमें दोस्तों आपके पूरे टैक्सेस आप अगर ऐड करते हो तो वो भी आएंगे, आप अगर ऐड नहीं करते हो तो वो भी आएंगे। तो दोस्तों उसके बाद आपको डिस्काउंट का ऑप्शन मिल रहा है, आप अगर इसमें यहाँ पे डिस्काउंट देना चाहते हो तो आप वो भी देख सकते हैं। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे टेन परसेंट डिस्काउंट डाल देता हूँ, तो यहाँ पे छः सौ पच्चीस रुपये यहाँ पे माइनस हो गए आपकी जो सब टोटल है उसमें से। तो दोस्तों इस तरह से आप ये बिल यहाँ पे बना सकते हैं। तो आपका जो टोटल अमाउंट हो गया पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस, तो ये आपको यहाँ पे सेव करके सेव करके लेना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आपका चेयर्स का पूरा डेटा यहाँ पे आ गया। तो दोस्तों ये चेयर्स का हो गया और आपको समझ लीजिए कि अभी 25 टेबल भी बेचने, तो आपको फिर से यहाँ पे ऐड आइटम्स का जो ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करके लेना है। वहाँ पे आपको जैसे कि हमने चेयर्स के लिए किया था वैसा प्रोसीजर यहाँ पे रिपीट करना पड़ेगा। जैसे कि आइटम नेम की जगह पे हमें यहाँ पे टेबल डाल के लेना होगा। उसके बाद दोस्तों क्वांटिटी में हमें यहाँ पे डालना है 25, यूनिट में हमें यहाँ पे डालना है पीसेस, तो मैं यहाँ पे पीसेस पे क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद जो रेट है वो यहाँ पे हम डाल के लेते हैं, समझ लीजिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर पीस का। उसके बाद जो भी टैक्स आपको इंक्लूड करना है वो आप इंक्लूड कर लीजिए या एक्सक्लूड करना है वो एक्सक्लूड आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपका नीचे यहाँ पे टोटल टैक्सेस ये सब प्राइस इसका यहाँ पे आ गए हैं। तो यहाँ पे आप इसमें भी दस परसेंट अगर डिस्काउंट दे रहे हो, आप अगर देना चाहते हो तो दो, अगर आप यहाँ पे डिस्काउंट नहीं देना चाहते तो आप यहाँ पे कुछ भी मत डालिए। उसके बाद दोस्तों आपका जो बारह सौ पचास जो डिस्काउंट है वो सब टोटल में से माइनस करके यहाँ पे अठारह हज़ार दो सौ पचास रुपये इतना आपका ये सब टोटल हो गया।
और इसे हम यहाँ पे सेव करके लेते हैं। तो दोस्तों ये दोनों आइटम्स हमने अपने बिल में यहाँ पे ऐड कर लिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका टोटल अमाउंट दिखा रहा है नीचे सोलह हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये। तो हमें कोई भी पेमेंट मिला नहीं, इसलिए हम रिसीव्ड के आगे कुछ भी यहाँ पे नहीं टाइप करके रखेंगे। अगर आपको कोई एडवांस मिला है, जैसे कि आप समझ लीजिए कि आपको आगे वाली पार्टी से पाँच हज़ार रुपये एडवांस आए तो आप दोस्तों यहाँ पे पाँच हज़ार ऐड कर सकते हैं और जो आपका रिमेनिंग अमाउंट होगा वो आपको नीचे यहाँ पे दिखाने वाला है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे सेव का ऑप्शन मिल रहा है, आप यहाँ पे सेव पे क्लिक कर लीजिए। तो दोस्तों इस तरह से आपका ये बिल यहाँ पे दिखने वाला है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे ऊपर आपके जो कंपनी है उसका नाम आ गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एस एम मुंबई। उसके बाद आप अगर आपका नाम भी यहाँ पे ऐड करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। इसके लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करके लेना है। उसके बाद आप अपने बिजनेस का नेम, फ़ोन नंबर, आपका ईमेल आईडी, एड्रेस और जीएसटी इंफॉर्मेशन यहाँ पे डाल सकते हैं और उसे यहाँ पे सेव कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे राइट हैंड साइड के अपर कॉर्नर में एक लोगो दिखाई दे रहा है, जहाँ पे आपको यहाँ पे मैंगोज दिखाई दे रहे हैं। तो आप यहाँ पे आपके जो कंपनी का लोगो है वो भी यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद नीचे आपने जिस इंसान के नाम से बिल किया है उसका नाम इस बिल के आगे आपको यहाँ पे दिखने वाला है। जैसे कि हमने डाला था सुरेश शर्मा के लिए, तो दोस्तों उसका नाम यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद आपके जो आइटम के डिटेल्स है, जैसे कि दोस्तों चेयर्स और टेबल दोनों की क्वांटिटी 25-25 है, उनके जो रेट्स है वो भी हम देख सकते हैं और उसका जो डिस्काउंट है वो 10% डिस्काउंट यहाँ पे माइनस करके जो भी हमारा पूरा जो सब टोटल होता है वो नीचे यहाँ पे आ गए है दोस्तों। उसके बाद सबसे नीचे आपको एथोराइज सिग्नेचर ऐसा एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आपका कोई भी सिग्नेचर है वो यहाँ पे डाल सकते हो। तो दोस्तों मैं एक सिग्नेचर ऐसा यहाँ पे आपको दिखाने के लिए डाल देता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सिग्नेचर यहाँ पे आ गया। दोस्तों आप इसे पीडीएफ में भी एक्सपोर्ट कर सकते हो और जेपीजी फाइल में भी यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे सेव एंड क्लोज पे क्लिक करके लेना है और उसके बाद आपका ये बिल यहाँ पे आ गया है। तो इसके बाद दोस्तों आपको राइट हैंड साइड के अपर कॉर्नर पे जो थ्री डॉट्स है उसके आगे एक शेयर का बटन मिल रहा है, तो आपको वहाँ पे क्लिक करके लेना है। और यहाँ पे आप शेयर एज इमेज करते हो तो ये जेपीजी फॉर्मेट में यहाँ पे सेव हो जाएगा, जो कि आपकी गैलरी में यहाँ पे आ जाएगा। और आप अगर शेयर एज पीडीएफ करेंगे तो ये पीडीएफ फाइल में भी यहाँ पे सेव हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे शेयर एज पीडीएफ पे क्लिक करके लेता हूँ, तो ये हमारा पीडीएफ में यहाँ पे सेव हो गया। तो दोस्तों अभी हमें यहाँ पे नीचे शेयर के लिए ऑप्शन दिखा रहे हैं। समझ लीजिए हम व्हाट्सएप पे उस कस्टमर को ये ऑनलाइन बिल शेयर करना चाहते हैं तो, तो दोस्तों हम व्हाट्सएप पे जाके उस कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करके उसे यहाँ पे भेज सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो दोस्तों चलिए आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। वंदे मातरम।